Hello friend, welcome to the channel pharmacy dictionary by Pushpendra Patel. आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Wacom one creative pen display को, यानी कि डिस्प्ले पेन को। अगर आपने हमारे मेन चैनल Solution Pharmacy को देखा होगा या किसी भी youtuber जो कि एक Teacher है उसके वीडियोस देखे होंगे, एनोटेशन देखा होगा, तो वो मोस्टली इस तरह के पेन टैबलेट का यूज़ करते हैं। फिलहाल मैं तो इसी के अनबॉक्सिंग करने वाला हूं जो कि मैं अपने सिलेक्शन के लिए यूज़ करता हूं। अगर आप ये प्रोडक्ट परचेस करेंगे तो आपको इसके साथ अलग-अलग तरह की असेंबली मिलेगी। सबसे पहले आपको मिलेगा आपका मेन टैबलेट, साथ में मिलेगा आपको स्टाइलस पेन जिसका यूज़ हम लिखने के लिए करते हैं। इसको ओपन करेंगे आपको मिलेगा एक वारंटी कार्ड, इसको आप साइड में रख सकते हैं क्योंकि इसकी जरूरत आपको पड़ेगी नहीं। फिर मिलेगा आपको एक अडाप्टर जो कि पावर सोर्स होगा। उसके बाद मल्टीपल सॉकेट, आप अपनी कंट्री के हिसाब से इसको आप चेंज कर सकते हैं। फिलहाल मैं अपनी कंट्री वाले प्लग को इस तरीके से फिट करता हूं, ये फिट हो जाएगा। तो इसके बाद आप चाहें तो इसका जो केबल है उसको कैसे फिट करते हैं वो भी आपको मैं दिखा देता हूं। ये रहा उसका मेन केबल जो काफ़ी लंबा है, तो आप अपने लैपटॉप को दूर से भी कंट्रोल कर सकते हैं। ये एचडीएमआई केबल है, ये आपका लैपटॉप में जाएगा। ये आपका यूएसबी केबल है, वो भी लैपटॉप में जाएगा। ये जो देख रहे हैं वो आपके पावर सॉकेट में जाएगा पावर के लिए। अब आखिरी हिस्सा जो बचा हुआ है ये वाला टाइप सी केबल, ये आपके डिस्प्ले टैबलेट में जाएगा कनेक्शन के लिए। चलिए अब आपको दिखाता हूं मैं मेन टैबलेट। ये रहा हमारा मेन टैबलेट जिसमें आप किसी भी चीज़ों को देख करके इसके ऊपर एनोटेशन कर सकते हो। अंदाज़ा लगाने की जरूरत नहीं है, केवल आप फोटोज वीडियोज के ऊपर इस तरह की एडिटिंग कर सकते हो, खास करके यहाँ पे फोटोज के लिए एप्लीकेबल है। इस टैबलेट के पीछे साइड आपको कुछ दिखाऊं तो यहाँ पे दो आर्म है जिसको ओपन करके आप टिल्ट पे कर सकते हो और साथ में एक्स्ट्रा निब भी आपको मिले हुए होंगे। या तो आप इस तरीके से रख करके स्टैंड पे लिखिए या तो फ्लैट के ऊपर रख के लिखिए। ये आपका पावर केबल का सप्लाई है और यहाँ पे ऑन टच चालू करने का बटन है, तो यहाँ से हम चालू कर सकते हैं जब आप अपने लैपटॉप से कनेक्ट करेंगे तो। चलिए वो भी आपको दिखाता हूँ कि कैसे कनेक्ट करना है। हमने सबसे पहले तो अपने लैपटॉप को कनेक्शन से कनेक्ट कर लेना है, पावर सप्लाई लैपटॉप को भी मिलनी चाहिए। उसके बाद आप अपने इस पेन टैब को भी अटैच कर सकते हो। तो ये तो लैपटॉप का चार्जर है, तो मैं इसे सीधा लगाता हूँ अपने लैपटॉप पे ताकि चार्जिंग होती रहे। ये मेरा पेन टैबलेट है, इसका कनेक्शन कैसे करना है वो मैंने आपको दिखाया थोड़ी देर पहले। तो इसके दो हिस्से हैं, एक हिस्सा आपके लैपटॉप पे जाएगा और दूसरा हिस्सा आपके अडॉप्टर में जाएगा। फिर ये जो केबल है वो आपके पेन टैब में जाएगा। सीधा सीधा इसको लगाना शुरू करते हैं। ये मेरे हाथ में दो, दो केबल हैं और ये अडॉप्टर है, तो हम लोग लगा लेते हैं अडॉप्टर को पावर सॉकेट में। पावर ऑन करने के बाद यहाँ से करंट आना शुरू होगा जो कि आपके टैबलेट को जाएगा। इसके बाद ये दूसरा हिस्सा देख रहे हैं ना, इसे आपको लगाना है आपके पेन टैबलेट पे, यानी कि डिस्प्ले टैबलेट पे। यहाँ पे आप यूएसबी सी केबल देख रहे हैं, इसको यहाँ पे आप फिट कर दीजिए, थोड़ा अच्छे से फिट कीजिएगा। इसके बाद इसको आप साइड पे रख लीजिए या जहाँ पे भी आप चाहते हैं इसको यूज़ करना वहाँ पे भी आप रख सकते हैं, या फिर अभी आपको मैं दिखाता हूँ पहले कनेक्ट करके आपके लैपटॉप को इसके यूएसबी और एचडीएमआई केबल के साथ। ये रहा एचडीएमआई केबल और बगल में है आपका यूएसबी केबल। तो सबसे पहले हम इन्हीं दो केबल को लगा लेते हैं। अगर आपके में ये नहीं है तो आप कनेक्टर यूज़ कर सकते हैं। ये निकाल के एक हिस्सा निकाल के लाते हैं, ये आपका केबल है, ये जाएगा सीधा आपके लैपटॉप में। जो डिस्प्ले है उसको ट्रांसफ़र करने के लिए एचडीएमआई बहुत यूजफुल है, वो उसी का काम है। तो ये एचडीएमआई केबल मैंने एचडीएमआई पोर्ट में लगा दिया कुछ इस तरीके से। मैं फिर से कहूँगा, अगर आपके में एचडीएमआई पोर्ट नहीं है तो आपको कनेक्टर लगाने की आवश्यकता पड़ेगी। और दूसरा यूएसबी वाला है वो मैं यूएसबी केबल में लगा दूँ, यहाँ से वो आपके लिए कनेक्शन को स्टेबल करेगा।
फिर अब जो तीसरा हिस्सा बचा उसे हम लैपटॉप को चालू करने के बाद आपके पेन टैबलेट पे, डिस्प्ले टैबलेट पे लगा देंगे। बस इतना सा काम है। ये मेरा लैपटॉप अभी चालू हो गया, सब कनेक्शन रेडी है 75%। बस मुझे इस टाइप सी केबल को अब प्लग करने की आवश्यकता है। तो मैंने इसको अभी प्लग किया, प्लग करने के बाद बटन चालू किया, मेरा मशीन चालू है। अब आप अपने प्रोजेक्ट को ओपन कर सकते हैं, चाहे तो आप उसके लिए सबसे पहले इंस्टॉल कर लें। यहाँ पे मैंने इंस्टॉल किया हुआ है, फास्ट फॉरवर्ड आपको दिखाता हूँ। आप वैकॉम के साइट पे जाइएगा, वहाँ पे वैकॉम वन का ड्राइवर होगा, उसे आप इंस्टॉल कर लीजिए। बारी आती है हमें हमारे प्रोजेक्ट को ओपन करने की। प्रोजेक्ट अलग-अलग हो सकता है, आप पावर पॉइंट को भी यूज़ कर सकते हैं, आप पीडीएफ को भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको समझाने के लिए एक पीडीएफ ओपन कर रहा हूँ। पीडीएफ ओपन करने के लिए आप इसको राइट क्लिक कीजिएगा, open with Edge, Microsoft Edge है उससे ओपन करें। अगर आपका डिस्प्ले फिट बैठता है तब ठीक है, वहाँ पे एक ऑप्शन होगा डिस्प्ले फिट का, उस पर आप क्लिक करके अपने पीडीएफ जो आप प्रेजेंट करना चाहते हैं उसको फिट टू स्क्रीन कर लीजिएगा। इसके बाद आपको लेफ्ट साइड में ऑप्शन मिलेगा हाईलाइटर का, अलग-अलग कलर है। उसके बाद आपको मिलेगा पेन, यहाँ भी आपको अलग कलर है, पेन का थिकनेस है उसका भी अलग कलर मिलेगा, जैसा आप चाहें, थिक चाहें थिन चाहें, अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। मैं फिलहाल एनोटेशन के लिए थिन यानी कि थोड़ा सा कम पतला यूज़ करूंगा। इसके बाद आप पढ़ाना स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे जैसे आप पढ़ाते जाएंगे आप वैसा वैसा उसको एनोटेट करते जाएंगे। आप अपने टेबल को अपने कंफर्टेबल हिसाब से रख लीजिए, कंप्यूटर को पास में रखने की कोई आवश्यकता नहीं है। जो जो पढ़ाना है आपको वहां से आप अंडरलाइन करते हुए चलिए, कलर चेंज करना है कलर चेंज कीजिए। इस तरीके से आप चीज़ों को हाईलाइट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से जब आप पढ़ाने लगेंगे तो आपका हाथ पूरी तरह से स्क्रीन के पास में ही रहेगा। दूसरे जो ग्राफिक टैबलेट होते हैं जिसमें डिस्प्ले नहीं होता, वहाँ पर हाथ जनरली बैठता नहीं है, शुरू में दिक्कत होती है कि कौन सा पॉइंट हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। यहाँ पे आप चीज़ों को देख भी सकते हैं, देख के समझा भी सकते हैं, पूरा हाथ और डिस्प्ले का कोऑर्डिनेशन बनेगा। ये तो था आपका पीडीएफ। अगर मैं आपको यही चीज़ आपके पावर पॉइंट के साथ समझाऊं तो भी सेम टू सेम मैनर है। यह पावर पॉइंट ओपन हो गया आपका, यहाँ पे आप जाइएगा ड्रॉ में, वहाँ पे आप कलर पेन चूज कर सकते हैं, जो भी कलर आप यूज करना चाहें उसको सेलेक्ट कीजिए, बस आप उसको लिखना शुरू कर सकते हैं। किसी पॉइंट को आपको अंडरलाइन करना है, सर्कल लगाना है, एनोटेट करना है, एरो लगाना है या इंडिकेट करना है, वो सारा काम आप इसी टेबल से भी कर सकते हैं, जो कि एक कस्टमाइज व्यू है। चाहे तो फुल स्क्रीन भी कर सकते हैं, आप अपनी स्क्रीन को डुप्लीकेट कर लीजिएगा तो दोनों तरफ बड़ा आएगा। अगर आप चाहें रिकॉर्ड करने के लिए तो कोई भी रिकॉर्डिंग सॉफ्टवेयर ओबीएस या फिल्मोरा यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से लगभग आपके सारे काम जो कि आप एक टीचर के रूप में ब्लैक बोर्ड या फिर चौक को यूज कर, करते हैं, वो सब आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इस तरीके से हम एक व्हाइट बोर्ड का भी निर्माण कर सकते हैं और पेन की जगह इस स्टाइलस पेन को यूज कर सकते हैं, चौक का काम भी ये करने लगेगा। इस तरीके से ये जो आपका वेकॉम का वन टैबलेट है, पेन टैबलेट है, डिस्प्ले टैबलेट है, आपके सभी तरह की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए मोर देन सफिशिएंट है। अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो को देख करके आपका एडवांटेज हुआ और परचेज करना चाहेंगे तो आप फ्री हैं, इसके वेकॉम के साइट से भी जाकर परचेज कर सकते हैं या अमेजॉन से परचेज कर सकते हैं, आपके लिए यूजफुल होगा। थोड़ा सा कॉस्टली है बट इफेक्टिव है। Thank you so much for watching इस वीडियो। नमस्कार, टेक केयर।